हमारी जो थीम है सर, एक भारत श्रेष्ठ भारत, इसके पीछे जी मीडिया का विजन ये है कि जब संघीय ढांचे के तहत राज्य सरकारें और केंद्र सरकार एक सूत्र में आगे चलती है तो देश का विकास संभव हो पाता है, शीघ्र हो पाता है। आप चूंकि इस ढांचे का अभिन्न अंग रहे हैं, एक परसेप्शन जो पब्लिक डोमेन में है वो ये है कि जिस राज्य में उस पार्टी की सरकार नहीं जो केंद्र में है, उसके साथ सामंजस्य, सामंजस्य स्थापित बहुत बेहतर नहीं हो पाता। तो क्या ये पब्लिक परसेप्शन ही है या ऐसा होता है कि जहां विपक्ष की सरकारें राज्य में होती हैं, केंद्र को उनका सहयोग या उनका केंद्र को सहयोग नहीं मिल पाता?
देखिए, मैं ऐसा नहीं मानता हूँ। मूल रूप से अगर आप देखें तो जब से प्रधानमंत्री मोदी जी ने देश की बागडोर संभाली है, उन्होंने कोऑपरेटिव फेडरलिज्म और कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म, ये दो चीज़ों पर बहुत बल दिया है। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का अर्थ यह है कि केंद्र सरकार सभी राज्यों के साथ न्याय करे, सभी राज्यों को मदद करे, और कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म के तहत हमारे जो राज्य है एक दूसरे के साथ बहुत ही स्वस्थ इस प्रकार की स्पर्धा करे, एक हेल्दी कंपटीशन करे। हाँ, ये ज़रूर देखा है कि प्रधानमंत्री जी की योजनाओं का लाभ तो सारे राज्य लेते हैं, लेकिन जो विपक्ष के राज्य है वो कई बार कटाक्ष करते हैं, कई बार गलत बयानी करते हैं। तो मुझे लगता है कि इसमें एक पॉलिटिकल अभिनिवेश बहुत ज़्यादा है। लेकिन जहाँ तक केंद्र सरकार का सवाल है, केंद्र सरकार ने हमेशा नीतिगत फैसले लिए, व्यक्तिगत फैसले नहीं लिए, किसी एक राज्य विशेष को सामने रखकर नहीं लिए। तो एक नीति बनती है कि केंद्र के टैक्सेस में किसकी हिस्सेदारी कितनी होगी, जो कमीशन तय करता है उसी हिसाब से हिस्सेदारी मिलती है। मुझे लगता है कि हमारे यहाँ कोऑपरेटिव फेडरलिज्म और कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म, ये दोनों स्ट्रक्चर्स बहुत अच्छे हैं।